हेलो अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to the kitchen ka Zaika। तो आज हम आ गए हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ जो कि है karela. तो आज हम बनाने जा रहे हैं masaledar karela fry. बहुत ही टेस्टी ये फ्राई बनने वाली है। तो मैंने यहाँ पे पाव किलो भर का karela अच्छे से राउंड राउंड काट के रख लिया है। हमने एक मुट्ठी भर का जो मूंगफली होती है उसको हल्का सा हमने रोस्ट करके इस तरह से रख लिया है। उसका जो छिलका होता है उसको हमने निकाल लिया है। तो यहाँ पर हमने एक मुट्ठी भर का मूंगफली लिया है। एक मुट्ठी भर का यानी कि एक कटोरी हम ले रहे हैं यहाँ पर कड़ी पत्ता, इसको हमने अच्छे से वॉश करके रख लिया है। दो से तीन हम लेंगे लहसुन की डली, उसके जितनी भी कलियां हैं उसको हमने अच्छे से छील के यहाँ पे रख लिया है। तो बस यही इंग्रेडिएंट्स है हमारा यहाँ पे। आज जो masaledar karela है वो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें और मुझे लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। एक ग्राइंडर जार लेंगे। तो पहले हम मसाला प्रिपेयर कर रहे हैं। तो इसमें हम डालेंगे पहले मूंगफली, यानी कि जो रोस्टेड मूंगफली है इसको ड्राई रोस्ट करके मैंने इस तरह से डाल दिया है। नेक्स्ट हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच भर का हम डालेंगे इसमें नमक, नमक टेस्ट के हिसाब से डालें। तीन चम्मच हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। तो इसमें जो मिर्च है वो थोड़ा सा स्पाइसी रहेगा, अगर जितना आप मिर्च खाते हैं आप उस हिसाब से ले लीजिए। एक चम्मच भर का हमने यहाँ पे ज़ीरा डाल दिया है। अब इन सारे इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से ग्राइंड कर देंगे और इसका एक पाउडर बना देंगे। बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है, इस बात का आप ख्याल रखें। इसको आप अच्छे से प्रिजर्व कर सकते हैं पंद्रह से बीस दिन तक, और अगर आप सफ़र में हैं तो इसको आप अपने साथ बनाकर लेके जा सकते हैं। तो हमने अच्छे से पीस दिया है, पाउडर बन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन की कलियां इस तरह से। अब इसको भी हम अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए पीस लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे जो मसाला है वो प्रिपेयर हो चुका है। आप देख सकते हैं जितना भी मैंने इसमें डाला था बिना वाटर के मैंने इसको पीसा है और अच्छे से मैंने इसको ग्राइंड करके रख लिया है। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे मसाला प्रिपेयर हो चुका है। चलिए karela को हम कर लेते हैं फ्राई। एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें हम डालेंगे एक बड़ी कटोरी भर का तेल। ऑयल इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, क्योंकि आप इसको प्रिजर्व भी कर रहे हो और इसको जब बनाते हो तो karela काफ़ी ऑयल सोख लेता है। तो इस तरह से हम यहाँ पर कटे हुए करेले जब तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम डालेंगे। अच्छे से इसको गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो आपको मीडियम फ्लेम पे, हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। इस तरह से हम अच्छे से इसको मिक्सअप करेंगे और अच्छे से फ्राई करते रहेंगे कंटिन्यूस। तो आप देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो रहा है और काफ़ी हद तक जो karela है वो हमारा अच्छे से गोल्डन कलर में हो गया है। बस इतना ही हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए जितने भी karela हमने फ्राई किया है इसको हम अलग कर लेते हैं, एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। फ्राई करने से जितना भी karela का जो कड़वापन है वो एकदम ख़त्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट उसी तेल में हम डालेंगे कड़ी पत्ता और स्लो फ्लेम पे इसको थोड़ा सा क्रंची होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो जो कड़ी पत्ता है वो अच्छे से क्रंची हो गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं करेले में। तो हमने एक ही बाउल में karela और जो कड़ी पत्ता है यानी कि करेपाक वो हम निकाल दिए हैं। अब जितने भी मसाला हमने पीस के रखा था वो अब हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरह से हमने पूरा मसाले को डाल देना है। चलिए अब हमने सारा मसाला ऐड कर दिया है हमारे करेले में। अब इसको हम हाथ से अच्छे से मिक्सअप करेंगे। अगर आप स्पून से करते हैं तो इतने अच्छे से मिक्सअप नहीं होता है। तो जितना भी karela है थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आप हाथ से मिक्सअप कीजिएगा, वरना आपका हाथ जल जाएगा अगर आपने गरम-गरम किया तो। तो थोड़ा सा जब थोड़ा सा सुमसुम रहे, यानी कि ज़्यादा जितना आप हीट बर्दाश्त कर सको उस हिसाब से अगर रहे तो उस हिसाब से आप मसाला डाल के अच्छे से इसको हाथ से मिक्सअप कर लीजिए, ताकि जितने भी मसाला है वो करेले में अच्छे से लग जाए। तो इस तरह से हम इसको मिक्सअप करेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी और बहुत ही जल्दी हमारी ये रेसिपी बन के रेडी हो जाती है। तो हमारा यहाँ पे जो karela, मसालेदार करेले की जो फ्राई है वो बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको आप गर्मा गर्म रोटी से खा सकते हैं, चावल से खा सकते हैं। अगर आप दाल चावल खा रहे हैं तो उसमें भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये। लास्टली हम इसमें जो करेले का तेल हमारा बचा हुआ था फ्राई किया हुआ वो हम इसमें ऐड कर देंगे, ताकि हमारा जो karela fry है वो सूखे नहीं और अच्छे से प्रिजर्व कर सकते। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे masaledar karela fry बन के रेडी हो चुका है। इसको गर्मा गर्म आप अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। Thanks for watching.